Hi guys, स्वागत है आप सभी का अपने AbhiTech चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त अभी। गाइस आज हम करने वाले हैं कंपेयर CANON का M50 और CANON M5 कैमरे का, और आज हम जानेंगे इनके स्पेसिफिकेशन और प्राइस के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ना, ताकि मेरी हर एक लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस CANON का M50 camera और CANON का M5 camera काफ़ी बढ़िया कैमरा है, तो मैंने सोचा ये वीडियो आपके साथ शेयर करनी चाहिए। तो बात करें लेंस के बारे में तो CANON M50 में हमें 1545 mm का लेंस देखने को मिलता है और CANON M5 में हमें 1545 mm का लेंस देखने को मिलता है। बात करें फ्लैश लाइट के बारे में तो हमें CANON M50 में पॉपअप फ्लैश देखने को मिलती है और CANON M5 में भी हमें पॉपअप फ्लैश देखने को मिलती है। गाइस यहाँ तक तो हमें दोनों पॉइंट जो सेम देखने को मिले हैं। अभी हम बात करें ऑडियो पोर्ट के बारे में तो CANON M50 में हमें लेफ्ट साइड में माइक का पोर्ट देखने को मिलता है और CANON M5 में हमें लेफ्ट साइड पर तीन पोर्ट देखने को मिलते हैं। पहला है रिमोट का, दूसरा है माइक का और तीसरा है यूएसबी का। गाइस यहाँ पर फ़र्क देखने को मिल गया है क्योंकि CANON M50 में हमें ऑडियो पोर्ट का सिर्फ एक देखने को मिला है लेफ्ट साइड पर, वहीं हमें CANON M5 में लेफ्ट साइड पर तीन पोर्ट देखने को मिलते हैं। बात करें अभी हम ऑडियो पोर्ट के राइट साइड पर CANON M50 के बारे में तो हमें वहां पर दो पोर्ट देखने को मिलते हैं। पहला है HDMI का और दूसरा है USB का। गाइज राइट साइड की बात करें तो CANON M5 में हमें HDMI का सिर्फ पोर्ट देखने को मिलता है, जहां पर भी हमें फ़र्क देखने को मिलता है। गाइज हमें दोनों Cameras में एक कॉमन देखने को मिला है कि हमें दोनों Cameras में हेडफोन का पोर्ट देखने को नहीं मिला है। वो ज़्यादा मायने नहीं रखता अगर आप Photography करना चाहते हैं तो। और CANON M50 में हमें रिमोट का पोर्ट भी देखने को नहीं मिलता है। Guys dual zoom kit lens के बारे में बात करें तो CANON M50 में हमें 1545 mm और 55 200 mm का लेंस देखने को मिलता है। वहीं हमें CANON M5 में 1545 mm और 18 150 mm का लेंस देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पर हमें फ़र्क देखने को मिलता है क्योंकि CANON M50 में हमें 55 200 mm का लेंस देखने को मिलता है और वहीं हमें CANON M5 में 18 150 mm का लेंस देखने को मिलता है। जाहिर की बात है CANON M50 का जो लेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ज़्यादा बढ़िया तरीके से जूम कर सकता है।
क्योंकि
सेंटर पिन के बारे में बात करें तो हमें दोनों Cameras में सेंटर पिन देखने को मिलती है।
बात करें डिस्प्ले के बारे में तो हमें CANON M50 में स्वाइवल टच स्क्रीन देखने को मिलती है और CANON M5 में डिस्प्ले की बात करें तो हमें इसमें टिल्ट स्क्रीन देखने को मिलती है। गाइस बटन के बारे में बात करें तो दोनों कैमरा के जो बटन है वो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के देखने को मिले हैं। अभी हम बात करें इसमें मेन फीचर के बारे में तो पहले बात करते हैं मेगापिक्सल के बारे में। मेगापिक्सल की बात करें तो हमें CANON M50 में 24 मेगापिक्सल देखने को मिलते हैं और CANON M5 में हमें 24.2 मेगापिक्सल देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर हमें एक दो पॉइंट का फ़र्क देखने को मिलता है, क्योंकि अगर हमारे कैमरे का रिजोल्यूशन बढ़िया होगा तो हमारा कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से पिक्चर क्वालिटी निकाल सकता है और अगर पिक्चर क्वालिटी बढ़िया होगी तो हमारा कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर कर सकता है। अभी हम बात करें isorange के बारे में तो दोनों की मुझे isorange same देखने को मिली है। CANON M50 और CANON M5 की isorange है 100 से लेकर 25,600 तक। गाइस बात करें शॉर्ट्स के बारे में तो CANON M50 में हमें 235 शॉट्स पर बैटरी चार्ज पर देखने को मिलता है और CANON M5 में हमें 295 शॉट्स पर बैटरी चार्ज पर देखने को मिलता है। गाइस शॉर्ट का मतलब होता है जान पूरी कैमरे की जो बैटरी है वो पूरी चार्ज करने के बाद हम उससे 235 या फिर 295 शॉट्स क्लिक कर सकते हैं। तो M5 का जो शॉट्स है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा हैं CANON M50 से। शटर फ्लैप पर सेकंड के बारे में बात करें तो CANON M50 में हमें 10 शटर फ्लैप पर सेकंड देखने को मिले हैं और CANON M5 में हमें 9 शटर फ्लैप पर सेकंड देखने को मिलते हैं। गाइस यहाँ पर हमें CANON M5 में जो शटर फ्लैप पर सेकंड है, यहाँ पे हमें कम देखने को मिला है। एलसीडी साइज़ के बारे में बात करें तो CANON M50 में हमें 3.0 इंच की एलसीडी साइज़ देखने को मिलती है। वहीं हमें वहीं हमें CANON M5 में 3.2 इंच की एलसीडी देखने को मिलती है। गाइस यहाँ पर भी हमें बात करें टच स्क्रीन के बारे में तो CANON M50 में हमें स्वाइवल टच स्क्रीन देखने को मिलती है और CANON M5 में हमें टिल्ट स्क्रीन देखने को मिलती है। दोनों टच स्क्रीन Cameras हैं। बात करें वीडियो क्वालिटी के बारे में तो CANON M50 4K की रिकॉर्डिंग करता है और CANON M5 ten eighty upon sixty की रिकॉर्डिंग करता है। यानी कि CANON का M5 है, वो टू के रिकॉर्ड कर सकता है। तो यहाँ पर जो CANON M50 है, वो काफ़ी बढ़िया तरीके रिकॉर्ड करता है क्योंकि फोर के रिकॉर्ड करता है। गाइस बात करें एफ़ के बारे में तो CANON M50 में हमें सेवन एफ़ देखने को मिलते हैं। वहीं हमें CANON M5 में नाइन एफ़ देखने को मिलते हैं। तो गाइस एफ़ का मतलब होता है फ्रेम पर सेकंड, यानी कि हमारा कैमरा एक सेकंड में अलग अलग तरीके के शॉट खींचता है।
गाइस लास्ट में बात करें प्राइस की बात करें तो हमें CANON M fifty forty thousand से लेकर फिफ्टी थाउज़ेंड तक देखने को मिलता है और CANON M5 हमें वन लाख से लेकर वन लाख टेन थाउज़ेंड तक देखने को मिलता है। गाइज़ मुझे CANON M50 ज़्यादा बढ़िया लगा है क्योंकि CANON M50 में हमें काफ़ी बढ़िया फीचर देखने को मिले हैं। तो गाइज़ आपको कौन सा कैमरा बढ़िया लगा है ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ना। और अभी तक आपने मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for.